Hello everyone, I am Bindu Tiwari. Welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक सेगमेंट के साथ आज आपको शिक्षण अभिक्षमता से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के साथ, जो कि आप लोगों के लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा। तो फिर स्टार्ट करते हैं। सामाजिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? आंसर, सामाजिक प्रतिबद्धता। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूल में प्रवेश पूर्व बालकों के खेलों को वर्गीकृत किया जाता है। आंसर, आत्म केंद्रित खेलों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक के सामाजिक व्यवहार में निश्चयीकरण उत्पन्न होता है। आंसर, तीन से छह साल वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालकों में लैंगिक संबोध का विकास होता है। आंसर, बाल्यावस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक बालिकाओं के पृथक समाजीकरण का कारण है। आंसर, उनकी पृथक पृथक भूमिका प्रत्याशाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मान लीजिए एक बालक अपने भाई बहनों एवं अन्य पारिवारिक जनों के साथ लड़ाई झगड़ा करता है, उसकी इस बुरी आदत से छुटकारा दिलाने के लिए आप क्या करेंगे? आंसर, आप उससे अकेले में बातें करेंगे तथा इस समस्या के कारण ज्ञात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चंस, यदि बालक घर में आने वाले व्यक्तियों को देखकर उग्र व्यवहार करता है, वैसे सामान्य दिखता है, तो ऐसे बालक के लिए माता-पिता को आप क्या सलाह देंगे? आंसर, आप अपने बालक की बुनियादी समस्या को जानने का प्रयास करें तथा उसका निराकरण करें। नेक्स्ट क्वेश्चंस, प्रायः विद्यालय में ऐसे बालक प्रवेश लेते हैं जो अपने सहपाठियों की किताब, कॉपियां आदि सामान चोरी कर लेते हैं। ऐसे बालकों की चोरी की आदतों को छुड़ाने के लिए आप क्या उपाय करेंगे? आंसर, आप जैसे ही चोरी पकड़ेंगे, गहन पूछ पूछताछ करेंगे, उसके माता-पिता को बताएंगे तथा निगाह रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यदि एक बालक किसी भी खाने पीने या खेल की वस्तु को देखकर जिद कर बैठता है तथा माता पिता को सार्वजनिक स्थलों पर शर्मिंदगी उठानी पड़ती है तो उसे कैसे ठीक करेंगे? आंसर, बालक को उस समय संतुष्ट करके किंतु बाद में भली बात बताने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप एक ढीठ बालक के व्यवहार को संशोधित करने के लिए क्या करेंगे? आंसर, सामान्य स्थिति में उसे प्यार से समझाएँगे ताकि वह आगे से ऐसा व्यवहार प्रदर्शन न कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक में स्वस्थ अध्ययन आदतों के विकास के लिए आप क्या करेंगे? आंसर, आप उसे संयमबद्ध ढंग से पढ़ने के लिए बचपन से ही प्रेरित करेंगे। आज बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इसका अगला, अगले पार्ट के साथ हम आपके बीच में हाजिर होंगे और इस वीडियो को उन तक ज़रूर पहुंचाइए जो इंटरनेट की सेवा से वंचित हैं। Thank you so much, bye bye.